Students, this is 30th lecture of rotational dynamics. In this lecture we are going to start with a new topic which is kinetic energy of rotating body. Kinetic energy of rotating body ये है हमारा आज का टॉपिक, ठीक है। Kinetic energy of rotating body. तो, अ, सिंपल थोड़ा मैथमेटिकल कंसेप्ट है इसमें। तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डायग्राम से, ठीक है। हम एक ऐसा डायग्राम कंसिडर करते हैं, अ, जो एक रिजिड बॉडी का डायग्राम है, ठीक है। हम ऐसा अज्यूम करते हैं कि ये जो बॉडी है रिजिड बॉडी है, ठीक है, और ये रिजिड बॉडी रोटेट हो रहा है, ऐसा हम एज्यूम करते हैं, ठीक है। अगर ये रिजिड बॉडी रोटेट हो रहा है तो रिजिड बॉडी हमेशा कोई एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट ही रोटेट होता है, ठीक है ना, इतना सबको पता है। तो हम यहाँ पे बना के लेते हैं एक एक्सिस ऑफ रोटेशन, ये है हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है। ये रिजिड बॉडी ये एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट रोटेट हो रहा है, ठीक है ना। अच्छा, अब हम ऐसा बोलते हैं ये जो एक्सिस ऑफ रोटेशन ये प्रॉपर इसके सेंटर से पास हो रहा है बॉडी के, ठीक है। और कुछ पॉइंट मास हम कंसिडर कर लेते हैं डायग्राम में। अ, एक पॉइंट मास मैं यहाँ कंसिडर करता हूँ जिसका नाम होगा, अ, जिसका मास होगा एम वन। अ, एक पॉइंट मास मैं यहाँ कंसिडर करता हूँ जिसका मास है एम टू। अ, एक काम करते हैं, थोड़ा स्पेस में लेते हैं मास, क्योंकि हमको यहाँ पे और भी बहुत कुछ वेक्टोरियल पार्ट बताना है। तो ये हुआ एम वन और यहाँ पे ले लेते हैं, ये है मेरा एम टू, ठीक है। और एक पॉइंट यहाँ पे ले लेते हैं, ये पॉइंट है मेरा एम थ्री, ठीक है। ऐसा डायग्राम के अंदर ही लिख लेता हूँ मैं ये एम टू को, हम्म, ठीक है, एम टू, ओके। हाँ, तो तीन पॉइंट मासेस मैंने कंसिडर किया है, ठीक है। एक्सिस ऑफ रोटेशन जो है वो प्रॉपर, अ, बॉडी के, रिजिड बॉडी के सेंटर से पास हो रहा है। हम बोल, हम एज्यूम करते हैं let the centre of the rigid body be O, हम इसको ओ एज्यूम करते हैं। मैंने लिखा नहीं क्योंकि मैं वहाँ पे और भी कुछ मुझे बनाना है, वो सब बना लूँगा तो मैं ओ लिखूंगा, ठीक है। अच्छा, जब ये बॉडी, अ, रोटेट होगा तो इतना आपको पता है कि ये जो पार्टिकल्स हैं, जो भी हमारा पॉइंट मासेस हैं M one, M two, M three, ये सब मूव होंगे सर्कुलर पाथ में, ठीक है ना। और अगर ये सर्कुलर पाथ में मूव हो रहे हैं तो, अ, इनके पास क्या होगा, इनके पास वेलोसिटीज़ होंगी। और एक बात हमको यहाँ पे बताना मेरा, अ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये है कि kinetic energy of rotating body जो है ये हम तब निकालेंगे जब हम यून-, यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी होगा। ये बॉडी के पास क्या होगा, यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी, तब हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो इतना समझ लो, kinetic energy of rotating body with में चाहिए तो ये टॉपिक में इंक्लूड कर देता हूँ वो पॉइंट। वैसे वो नेसेसरी पॉइंट है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी होना चाहिए, ठीक है, uniform angular velocity. Kinetic energy of rotating body with uniform angular velocity, angular velocity, ठीक है। तो यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी होगा तो हम जाके क्या करेंगे, अ, KINETIC ENERGY निकाल सकते हैं rotating body का, और वो ज़्यादा इजी हो जाता है अगर हम यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी लेते हैं, मीन्स ओमेगा कांस्टेंट लेंगे तो। तो ये केस में हमारे पास जो एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा जो है ये कैसा है, ये है कांस्टेंट, ठीक है ना, ये क्या है, ये है कांस्टेंट, सिंपल। अच्छा, तो मैं ये बोल रहा था कि अच्छा पॉइंट मास हमने लिया था तो पॉइंट मास के साथ हमको इसका डिस्टेंस भी तो लेना पड़ेगा फ्रॉम एक्सिस ऑफ रोटेशन। तो हम ऐसा अज्यूम करते हैं distance of point mass M one from the axis of rotation को हम आर वन लेते हैं, और फॉर एम टू हमारे लिए जो एक्सिस ऑफ रोटेशन से डिस्टेंस होगा वो are to होगा, और जो एम थ्री का डिस्टेंस है एक्सिस ऑफ रोटेशन से वो होगा आर थ्री, ठीक है। तो कुछ कुछ पार्ट जहाँ लिख सकते हैं हम, मैं वहाँ पे लिखता हूँ, बाकी समझ लो बाय डिफ़ॉल्ट। अ, ये में ये होगा हमारा जो डिस्टेंस होगा ये होगा आर वन, ठीक है ना, आर वन डिस्टेंस है ये। अ, सिमिलरली यहाँ पे डिस्टेंस are to आएगा, और यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि ये जो डिस्टेंस होगा ये that distance will be R three, ठीक है ना। ऐसा तीन डिस्टेंस मैंने यहाँ पे कंसिडर किया है, distance of point masses from the axis of rotation. यहाँ का आपको डिस्टेंस पता ही है, ये डिस्टेंस होगा are to. और सिर्फ ऐसा तीन मासेस नहीं, तीन पॉइंट मास नहीं, ऐसा यहाँ पे बहुत सारा पॉइंट मास है, बहुत सारे पॉइंट मासेस से आपका ये बॉडी बना हुआ है, ठीक है। अच्छा, मैंने क्या बताया कि uniform angular velocity, angular velocity कैसा है, यूनिफॉर्म है, ठीक है ना, एंगुलर वेलोसिटी यूनिफॉर्म है, लेकिन यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी के लिए ये जो एम वन दिख रहा है, एम वन, ये पार्टिकल जब सर्कल में मूव होगा तो ये पार्टिकल जो पॉइंट मास है एम वन, इसके पास जो वेलोसिटी होगा वो वेलोसिटी होगा we one, ठीक है ना, क्योंकि पॉइंट मास है, अ, और ये सर्कल में मूव हो रहा है तो जो लीनियर वेलोसिटी है, linear means tangential velocity obviously, वो तो सर्कुलर पाथ को एकदम प्रॉपर टेंजेंट ही होता है। तो ये हुआ मेरा वो linear velocity we one, M one का velocity V one. Similarly M two भी तो सर्कल में मूव होगा तो एम टू का भी लीनियर वेलोसिटी होगा, एम टू का जो लीनियर वेलोसिटी है वो है we to, ठीक है, एम टू का जो लीनियर वेलोसिटी है वो है we to. Similarly जब, अ, एम थ्री ये जब सर्कल में मूव होगा तो एम थ्री के पास भी क्या आएगा, एक linear velocity. Linear velocity for point mass M three will be V three, ठीक है, इसको हम we three ले लेते हैं, ये we three हमारा क्या है, linear velocity point mass M three के लिए। अच्छा, एम वन के लिए नहीं लिखा है हमने, एम वन भी लिख लेते हैं, we one, ठीक है। I hope एकदम क्लियर आपको समझ में आ रहा है। थोड़ा डायग्राम कॉम्प्लिकेटेड है पर इतना भी डिफिकल्ट नहीं है, आप करेंगे एक बार तो बहुत ईजिली आ जाए। अच्छा, डायग्राम कंप्लीट हो चुका है। याद है मैंने आपको बताया था सेंटर को बाद में लिखेंगे, चलो अब सेंटर को लेते हैं कि जो सेंटर को हम एक अल्फाबेट ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, let O be the centre of the rigid body, ठीक है। अच्छा, अब हमारा प्रॉपरली पूरा डायग्राम कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। आ, देखो क्या क्या हुआ, मैं एक बार डायग्राम रिपीट कर देता हूँ। हमने एक रिजिड बॉडी लिया है, ठीक है। रिजिड बॉडी में हमने बताया है कि इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट मासेस होंगे। हर पॉइंट मास क्या होगा, जब ये बॉडी रोटेट होगा तो हर पॉइंट मास सर्कल में मूव होगा। हाँ, जब सर्कल में मूव होगा तो इसके पास पार्टिकल के पास लीनियर वेलोसिटी आएगा। एम वन के पास जो लीनियर वेलोसिटी वो वी वन, एम टू के पास जो लीनियर वेलोसिटी वी टू और एम थ्री के पास जो लीनियर वेलोसिटी है वो है V three. R one, R two और आर थ्री क्या है, respective distance of point masses from the axis of rotation, ठीक है ना। तो ये हुआ हमारा डायग्राम कंप्लीट। और सबसे मेन चीज़ ये है कि kinetic energy of rotating body हम निकाल रहे हैं तब जब एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है। मैंने क्वेश्चन में एडिशनल पॉइंट ये भी ऐड कराया, ठीक है। I hope आपको इतना क्लियर समझ में आया। अब हम डेरिवेशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। थोड़ा थियरी तो लिखना पड़ता है, मैं दो पॉइंट का थियरी लिखूंगा, उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे हमारा पूरा मैथमेटिक्स, ठीक है। जो फर्स्ट पॉइंट है उसमें देखो मैं क्या बताऊंगा, जो डायग्राम में दिख रहा है मैं वही बताना, कुछ एक्स्ट्रा कंसेप्ट नहीं करेंगे। देखो सुनो, कंसिडर अ बॉडी, या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं consider rigid body of mass capital M. Capital M जो है ये बॉडी का टोटल मास होगा, ठीक है। तो मैं साइड बाय साइड लिखते भी जाता हूँ और बोलते भी जाता हूँ, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, consider a rigid body, rigid body एक कंसिडर किया हमने ऑफ, जिसका मास क्या, ऑफ मास कैपिटल एम। जो कैपिटल एम है, एक काम करता हूँ, जो भी अल्फाबेट्स है ना मैं उसको अलग लेटर से लिखता हूँ जिससे आपको प्रॉपरली हाईलाइटेड दिखेगा। कैपिटल एम जो है ये है mass of the rigid body. ये capital M total mass of the rigid body है। वैसे देखा जाए तो अंदर बहुत सारे छोटे छोटे मासेस है ना, ठीक है, okay. Consider rigid body of mass capital M composed of, composed of, composed of क्या क्या है अंदर, कंपोज्ड ऑफ पॉइंट मासेस, अंदर तो पॉइंट मासेस हैं, कंपोज्ड ऑफ पॉइंट मासेस। अच्छा, पॉइंट मासेस क्या क्या है, पॉइंट मासेस जो है वो है एम वन, एम वन है कॉमा एम टू है कॉमा एम थ्री है, दिखाया तो मैंने तीन है, वैसे बहुत सारे अप टू एम एन है, ठीक है, राइट है। अच्छा, ये जो पॉइंट मासेस है ये कुछ रेस्पेक्टिव डिस्टेंस पे है ना from the axis of rotation, तो वो भी हम यही पॉइंट में इंसर्ट कर लेते हैं। तो हमने क्या क्या बताया, consider rigid body of mass capital M composed of point masses M one, M two, M three and so on up to M N with respective distance, with respective, या फिर हम यहीं पे लिख लेते हैं, ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। विथ रिस्पेक्टिव जो डिस्टेंस है हमारे पास, वो डिस्टेंस क्या क्या है, वो जो डिस्टेंस है वो है R one, R two, R three and so on up to R N. जैसे यहाँ पे मैंने डायग्राम बनाया। हाँ, तो अभी तक हमने क्या लिखा है कि टोटल मास कैपिटल एम है, पॉइंट मासेस इतना है, ये जितने भी मासेस है ये कितने डिस्टेंस पे है, with respective distance of, with respective distance जो है, डिस्टेंस ऑफ क्या क्या है, रिस्पेक्टिव डिस्टेंस पहला जो रिस्पेक्टिव डिस्टेंस है वो है तो वो तो है आर वन, फिर सेकंड जो है वो है आर टू, थर्ड जो है वो R three and so on up to R N, ठीक है ना। ये हुआ हमारा पॉइंट नंबर वन कंप्लीट, ठीक है। तो हमने पॉइंट वन में क्या क्या बताया, हमने बताया कि टोटल मास कैपिटल एम है, लेकिन अंदर बहुत सारे पॉइंट मास हैं, वो पॉइंट मास का रिस्पेक्टिव डिस्टेंस बताया, ठीक है। अच्छा ये बता देते कि ये रिस्पेक्टिव डिस्टेंस कहाँ से, वो भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। With respective distance of this from कहाँ से, from axis of rotation, from axis of rotation. देखो ये जो चीज़ मैं लिख रहा हूँ अभी, ये तुमको याद करने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये मैं कहाँ से देख के लिख रहा हूँ, डायग्राम में क्लियर दिख रहा है, जो डायग्राम में दिख रहा है वही मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है। अब, अब आगे बढ़ते हैं और पॉइंट नंबर टू लिखते हैं। पॉइंट नंबर टू में हम क्या बताएंगे, दिख रहा है जो कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी, इसके बारे में कुछ बताना है। कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी के बारे में consider a rigid body, rigid body moving with constant angular, याद है मैंने बताया था constant angular velocity, moving with constant angular velocity, ठीक है। Consider rigid body moving with constant angular velocity. अच्छा कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी तो मूव हो रहा है, तो होगा क्या, ये पॉइंट मास सर्कुलर पाथ में मूव होंगे और सबके पास वेलोसिटी भी अपना अपना वेलोसिटी है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे लिखा consider rigid body moving with constant angular velocity, so the point mass जो है, point mass will move in कौन सा पाथ, सर्कुलर पाथ, समझा, सर्कुलर पाथ, सर्कुलर पाथ। तो ये अभी तक हमने बताया। अच्छा सर्कुलर पाथ में है तो वेलोसिटी भी तो है, तो वो भी बता देते हैं। विथ वेलोसिटी, विथ वेलोसिटी क्या क्या है हमारे पास, वेलोसिटी देखो हर एक पार्टिकल का अलग अलग वेलोसिटी है, V one, V two, comma V three and so on up to V N. जो nth वाला पार्टिकल होगा उसका वेलोसिटी वी एन होगा, जो nth वाला पार्टिकल है उसका distance from axis of rotation R N होगा, ठीक है ना। तो ये हो गया हमारा पॉइंट टू कंप्लीट। अच्छा अब हम आते हैं पॉइंट नंबर थ्री पे। देखो करना क्या है, हमको निकालना है KINETIC ENERGY, ठीक है ना। KINETIC ENERGY का बेसिक फॉर्मूला होता है, मालूम है ना आपको। अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पहले इंडिविजुअल जो भी पॉइंट मास है ना इसका KINETIC ENERGY निकालूंगा और लास्ट में सब KINETIC ENERGY को प्लस कर दूंगा तो मेरे को पूरे रिजिड बॉडी का KINETIC ENERGY मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट में हम मोस्टली करने क्या वाले हैं, हम यहाँ पे लीनियर KINETIC ENERGY निकाल रहे हैं, ठीक है। या फिर हम ऐसा बोल सकते हैं फॉर KINETIC ENERGY, यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं फॉर KINETIC ENERGY, ठीक है। अब KINETIC ENERGY निकालते हैं। देखो अगर मैं फर्स्ट पार्टिकल KINETIC ENERGY निकाल रहा हूँ तो मेरे को उसको लिखना पड़ेगा के ई वन, ठीक है ना। फॉर्मूला बहुत सिंपल है, हाफ एम वी स्क्वायर होता है फॉर्मूला। लेकिन एक बात ध्यान देना, मास m नहीं है, फर्स्ट पार्टिकल का मास m नहीं है, फर्स्ट पार्टिकल का मास है एम वन, और फर्स्ट पार्टिकल के पास वेलोसिटी v नहीं है, वेलोसिटी है वी वन, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा वी वन का स्क्वायर। तो जैसे मैंने के ई वन लिखा है, अगर वैसे मुझे के ई टू लिखना हो तो मैं लिखूंगा half M two V two square, ठीक है ना। ऐसे ही हम अगर करते करते गए तो अगर हम लास्ट तक जाएंगे, ऐसा लास्ट तक अगर हम करते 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 गए तो अगर मुझे nth पार्टिकल का निकालना है kinetic energy, that will be half M N V N square. देखो कैसे पता चला, बहुत ईजी है। वन था तो वन वन आया, टू था तो टू टू आया, तो एन होगा तो एन एन आएगा ना, सिंपल ना। तो ये मैंने हर एक पार्टिकल का लीनियर KINETIC ENERGY निकाल लिया है क्योंकि ये v लीनियर पैरामीटर आ रहा है। अच्छा, एक फॉर्मूला पता होगा सबको, अ, हमने ऑलरेडी किया है वो, ये हमारे लेक्चर्स में ही किया है रोटेशनल डायनामिक्स के। एक फॉर्मूला होता है, मैं आपको देखता हूँ आपको याद है कि नहीं। एक फॉर्मूला होता है relation between linear and angular velocity, ठीक है। एक फॉर्मूला है, सिंस, मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ, सिंस जो v होता है, या फिर हम एक काम करते हैं न्यू पॉइंट बना लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पे के ई निकाला है हर एक पार्टिकल का, वैसे यहाँ पे एक न्यू पॉइंट बनाते हैं, फोर्थ पॉइंट, जिसमें हम ये बोलेंगे कि के ई का आंसर हम ओमेगा के फॉर्म में हमको एक्चुअल में निकालना है क्योंकि बॉडी रोटेट हो रहा है, ठीक है, ओमेगा आना ही चाहिए आंसर में, तो अभी तक तो नहीं है। तो जैसे हमको पता है सिंस जो v का फॉर्मूला होता है वो होता है r omega, v is equal to r omega, ठीक है। तो v के जगह पे हम आर ओमेगा लिख सकते हैं, तो चलो लिखते हैं फटाफट। तो अगर मुझे के ई वन लिखना है, के ई वन, तो आंसर क्या होगा, हाफ तो एज इट इज होगा, एम वन भी एज इट इज, चेंज कहाँ होगा, चेंज वी वन में होने वाला है। अच्छा, v के जगह पे आर ओमेगा लिख सकते हैं, तो वी वन की, चलो मैं आर ओमेगा लिख ही देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। लेकिन एक बात जरा ध्यान देना, ये v, ये v के जगह पे आर ओमेगा हम लिख सकते हैं, वी वन के जगह पे आर ओमेगा लिखना चेक करना पड़ेगा एक बार, ठीक है। वी वन के लिए चेक करो क्या आर आता है कि आर वन आता है, डायग्राम में क्लियर दिख रहा है आर वन आता है, ठीक है। अच्छा, ओमेगा वन लिखना चाहिए क्या नहीं, नहीं लिखना चाहिए। रीज़न क्या है, एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, ओमेगा, ओमेगा वन नहीं है, ओमेगा टू नहीं है, ओमेगा थ्री नहीं है। अगर ऐसा, अगर हम बोलते हैं कि omega one, omega two, omega three है, तो वो सारे के सारे वैल्यू सेम सेम है, ठीक है ना। तो ओमेगा लिखना ठीक रहेगा, omega one, omega two, omega three नहीं, ठीक है। तो ये हमने के ई वन निकाल दिया। सिमिलरली के ई टू अगर हम निकालें, के ई टू, इसका आंसर क्या होगा, half M two R two omega, ठीक है ना। समझ में आ रहा है कैसे वर्क कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे। अच्छा, एक पॉइंट यहाँ पे ज़रा ध्यान देना, वो हमने यहाँ पे पॉइंट प्रॉपरली देखा नहीं, पॉइंट एक बार ध्यान ज़रा देना कि जो वी वन का स्क्वायर दिख रहा है आपको, वी वन का स्क्वायर, हमने जो वैल्यू लिखा है अभी तक वो सिर्फ v का वैल्यू है, ठीक है। ये देखो ना, क्लियर समझ में आ रहा है, v के जगह पे आर ओमेगा लिखना है ना हमको।
लेकिन यहाँ पे we one है और उसका स्क्वायर है, स्क्वायर है मीन्स ये वैल्यू का स्क्वायर करना बाकी रह गया है, ठीक है ना। एक काम करते हैं, यही, यही स्टेप में हम उसका स्क्वायर भी कर लेते हैं, ज़्यादा बेटर होगा, तो हमारा वीडियो थोड़ा छोटा सा हो जाएगा और आपको जल्दी समझ में आ जाएगा सब कुछ। वी वन के जगह पे आर वन ओमेगा लिखना ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन वी वन का स्क्वायर है तो मुझे आर वन का स्क्वायर लिखना पड़ेगा और ओमेगा का भी स्क्वायर लिखना पड़ेगा। सिमिलरली we to नहीं है हमारे पास, we to होता तो मैं are to omega लिखता, we to का स्क्वायर है तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा R two square omega square. Similarly अगर मैं एंड तक जाऊँ, पूरा एंड तक जाऊँ, K E N kinetic energy of nth particle, तो वैल्यू क्या होगा, half M N R N square और ओमेगा स्क्वायर, ठीक है ना। तो हमने क्या क्या निकाल दिया है, हम लोगों ने KINETIC ENERGY निकाल लिया है in the term of angular parameters, दिख रहा है, और एंगुलर पैरामीटर आना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बॉडी रोटेट हो रहा है, ठीक है ना। तो फोर पॉइंट तक कंप्लीट कर लिया है। तो एक काम करते हैं, मैंने क्या बताया था, मैं बताया था कि हर एक पॉइंट मास का मैं KINETIC ENERGY निकालूंगा, उसके बाद सारे KINETIC ENERGY को प्लस कर दूंगा और टोटल रिजिड बॉडी का KINETIC ENERGY निकाल लूंगा, ठीक है ना। तो अब टाइम आ गया है कि हम टोटल रिजिड बॉडी का KINETIC ENERGY निकालें फिफ्थ पॉइंट में, ठीक है ना। तो अब हम यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट में टोटल फुल बॉडी का KINETIC ENERGY निकाल लेते हैं, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो पॉइंट नंबर अभी हम हैं पॉइंट नंबर फाइव में, और यहाँ पे क्या करने वाले आपको सबको पता है, हम यहाँ पे टोटल के ई निकालेंगे। क्या निकालेंगे, के ई निकालेंगे। तो अगर मुझे लिखना है के ई का आंसर, तो इतना तो क्लियर है कि के ई में तो बहुत सारा के ई है, के ई वन आता है, के ई टू आता है, एंड सो ऑन करते करते जाके के ई एन भी आता है, एंड तक जाना पड़ेगा आपको। चलो तो सारे आंसर्स देख लेते क्या क्या आता है। तो जो के ई का आंसर है, पहले बताओ के ई वन का आंसर क्या है। के ई वन का आंसर है half M one R one square omega square plus, ऐसे ही के, के ई टू का भी हमारे पास आंसर है half M two R two square omega square and so on. अगर हम ऐसा करते करते गए के ई एन तक गए, के ई एन का वैल्यू भी हमारे पास है half M N R N square omega square, ठीक है ना। तो एक काम करते ज़रा ध्यान देना, हाफ और ओमेगा स्क्वायर कॉमन है, ठीक है ना। हाफ, हाफ जो है और क्या कॉमन है, हाफ और ओमेगा स्क्वायर कॉमन है, तो मैंने हाफ यहाँ कॉमन ले लिया, ओमेगा स्क्वायर यहाँ कॉमन ले लिया। अब देखो अंदर बचा क्या है, हमारे पास बचा है M one R one square plus M two R two square and so on करते करते कहाँ तक, M N R N square, ठीक है ना, यहाँ तक। अच्छा, तो अगर हम ध्यान से देखें, ये M one R one square, M two R two square, ऐसा प्लस करते करते जाएंगे अगर हम एंथ पार्टिकल तक, तो ये क्या है, ये और कुछ नहीं, ये है हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई, ठीक है ना। अगर आपको ये फॉर्मूला नहीं पता है तो आपको हमारा ट्वेंटी फिफ्थ वाला वीडियो देखना पड़ेगा। ट्वेंटी फिफ्थ वाले वीडियो में मैंने पूरा का-, ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया के बारे में सब कुछ बताया। तो ये फॉर्मूला वहाँ पे आया है कि आई का वैल्यू क्या होता है, ये हमने वहाँ पे भी देखा है। सिस्टम अगर आपको चाहिए तो आप देख लीजिए, moment of inertia of system of particle में भी आपको ये चीज़ मिल जाएगा, ठीक है।
तो इतना समझ लो, ये जो पार्ट है ना, ये M one R one square plus M two R two square plus M N up to M N R N square, ये और कोई नहीं, पता है ये क्या है, ये है हमारा आई। आई पता है ना क्या है, I is the moment of inertia, half I और ओमेगा स्क्वायर तो हमारा एज इट इज़ है, ठीक है ना। तो ये क्या बना दिया हम लोगों ने, ये हमारा टोटल फॉर्मूला है for what, for kinetic energy, ठीक है। तो अब हम क्या कर लेते हैं, इसका प्रॉपरली एक, ये क्योंकि हमारा फॉर्मूला है तो प्रॉपरली इसको शेड कर लो, ठीक है। तो ये हुआ आपका फॉर्मूला रेडी, ठीक है ना। तो हमने क्या निकाल दिया, हमने टोटल निकाला है kinetic energy of rotating body. Rotating body का हमने KINETIC ENERGY निकाल लिया है। आई होप आपको एकदम क्लियर, अ, पूरा प्रॉपर विजन है, एकदम दिख रहा है प्रॉपरली जो जो मैंने लिखा है यहाँ पे। बहुत ईजी सा डेरिवेशन था, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। मैं एक बार रिकैप करा देता हूँ सब कुछ क्या क्या किया हमने यहाँ पे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सबसे पहले क्या किया है, सबसे पहले हमने एक रिजिड बॉडी लिया था, ठीक है। रिजिड बॉडी में हमने बताया था कि हमने बहुत सारा पॉइंट मासेस कंसिडर किए हैं, हर एक पॉइंट मास का डिस्टेंस देखा एक्सिस ऑफ रोटेशन से, R one, R two, R three. हर एक पॉइंट मास के पास वेलोसिटी था, linear velocity V one, V two, V three and so on up to V N. फिर हम आए हर एक पॉइंट, हर एक जो पॉइंट मास है इसका KINETIC ENERGY निकाला। फिर वो KINETIC ENERGY जो लीनियर पैरामीटर्स में था मैंने उसको कन्वर्ट कर दिया एंगुलर पैरामीटर्स में, और एक बार एंगुलर पैरामीटर्स में KINETIC ENERGY आ गया तो बस एक ही काम है करना क्या, आपको सारे KINETIC ENERGIES को प्लस कर दो, आपको total kinetic energy of the rigid body मिल जाएगा। सो हमने आंसर निकाल दिया है, kinetic energy, total kinetic energy of rigid body is equal to half I omega square. ये आई क्या है, आई को हम बोलते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। आई क्या होता है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है ना। आई होप क्लियर है सबको, ठीक है, ओके, थैंक यू।